चलो तो मर्केंटिलिज्म खत्म हुआ। फिर हमारे पास नेक्स्ट आती है स्टूडेंट एब्सोल्यूट एडवांटेज थ्योरी। देखो एब्सोल्यूट वर्ड का मतलब आप समझते हो ना, एग्जैक्ट। एब्सोल्यूट का मतलब क्या होता है? Which is in true senses. जब हम किसी चीज को ट्रू सेंसेस में बात करते हैं तो उसका मतलब होता है absolute. So what do we mean by absolute advantage theory? Absolute advantage theory जो थी ये आपकी मर्केंट, लाइक एडम स्मिथ का नाम आप लोगों ने स्टूडेंट सुना होगा, अगर नहीं सुना तो मैं रिकॉल करा दूं आपको। Adam Smith is popularly known as father of economics. Economics के फादर एडम स्मिथ को कहा जाता है because in the year 1776 he wrote the very first book of economics named The Wealth of the Nation. हो सकता है आप में से कुछ स्टूडेंट्स को रिकॉल हो रहा होगा तो मैं आपको बता दूं, हाँ आपने शायद पढ़ा होगा an inquiry into the nature and causes the wealth of the nations. Later nineteen century में उसी को शॉर्ट करके बोला गया था the wealth of the nation. तो इकोनॉमिक्स के जो फादर हैं वो एडम स्मिथ को कहा जाता है। उन्होंने ये थ्योरी दी थी एब्सोल्यूट एडवांटेज थ्योरी। अगर थोड़ा बहुत भी स्टूडेंट्स आपने अपने इलेवेंथ ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन के इनिशियल टाइम में इकोनॉमिक्स पढ़ा होगा तो आपने डेफिनेटली ना एक रोल ऑफ इनविजिबल हैंड पढ़ा होगा। एडम स्मिथ बहुत ज्यादा एम्फेसाइज करते थे रोल ऑफ इनविजिबल हैंड के बारे में। मतलब एडम स्मिथ जो इकोनॉमिस्ट थे उनका एक मानना ये था कि देश में जो ट्रेड वगैरह की चीजें होती है ना, ये ना सरकारों के बस की बात नहीं है। सरकारों को ट्रेड में, मार्केट जैसी चीजों में इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए। सरकार का काम क्या है? सरकार का काम है कंट्री में लॉ एंड ऑर्डर को देखो, और जो अदर यूटिलिटीज वाली चीजें हैं लाइक एजुकेशन है, हेल्थ है, गैस है, इलेक्ट्रिसिटी है, वाटर है, इन सब चीजों को देखो। लेकिन क्या चीजें बनानी है, कौन सी चीजें बनानी है, कैसी चीजें बनानी है, ये सारे डिसीजन तुम मार्केट पे छोड़ दो। मार्केट में एक इनविजिबल हैंड काम करता है स्टूडेंट, जिसे हम बोलते हैं प्राइस। क्योंकि प्राइस को देख करके जो सेलर है खुद समझ जाएगा कि किस चीज का प्राइस मार्केट में कैसा चल रहा है, तो उसे क्या बनाना चाहिए वो सेलर खुद समझ जाएगा। तो इनविजिबल हैंड का रोल जो था वो बहुत ज्यादा प्रमोट करते थे, ठीक है। उधर से ही ये थ्योरी आई, एब्सोल्यूट एडवांटेज थ्योरी। इसका कहना ये था, सबसे पहली बात है जो तुम ट्रेड को रिस्ट्रिक्ट कर रहे हो सबसे पहले तुम ट्रेड को फ्री करो। मतलब इन्होंने कहा कि ट्रेड जो होना चाहिए वो फ्री ट्रेड होना चाहिए, चाहे इंपोर्ट हो चाहे एक्सपोर्ट हो, तुम किसी चीज के ऊपर रिस्ट्रिक्शन मत लगाओ। कंट्रीज अपने आप खुद डिसाइड कर लेंगी उन्हें किस पॉइंट ऑफ टाइम पर जाकर के किस चीज के इंपोर्ट को रिस्ट्रिक्ट करना है। If they find themselves के हाँ उन्हें रिस्ट्रिक्ट करना चाहिए तो वो करेंगे, ठीक है, उन्हें लगना, उन्हें लगता है कि उन्हें एक्सपोर्ट करना चाहिए, करेंगे। तो तुम किसी भी तरह के टैक्सेशन और restrictions impose as a government मत करो, लोगों को फ्री छोड़ो, मार्केट्स को फ्री छोड़ो, मार्केट ट्रेड करेंगे। अब ये इसमें क्या, ये जो एडम स्मिथ थे उन्होंने किस चीज के ऊपर ध्यान दिया, उन्होंने देखो, उन्होंने जो ये थ्योरी दी, इस थ्योरी को एक और नाम से जाना गया student, labour theory of value, labour theory of value. अब ये ले, अब देखो जो चीजें ऐसे हाईलाइट करके लिखी जाती है ना स्टूडेंट, वो आपको अपने एग्जाम में लिखनी है, क्योंकि जितना ज्यादा आप ऐसी चीजों को, अदर नेम्स को, अदर जो भी सिग्निफाई उस चीज को कर रहे हैं वो चीजें लिखोगे तो ये एक एडेड एडवांटेज हो जाएगा आपको एग्जाम में मार्क्स देने के लिए। तो अब इन्होंने क्या कहा, इन्होंने बोला कि भाई देखो तुम ऑब्वियस सी बात है सारी चीजें नहीं बना सकते हो, ठीक है, तुम्हें करना क्या है, तुम्हें करना सिर्फ सिंपली इतनी सी चीज है, जिस चीज को तुम सबसे ज्यादा बना सकते हो अच्छे से, तुम उस चीज को एब्सोल्युटली तुम बना सकते हो, उसको तुम बनाओ। बाकी जो दूसरी चीज है जिसको तुम बना ही नहीं, मतलब थोड़ा बहुत तुमको लगता है कि यू कैन प्रोड्यूस, उसको मत प्रोड्यूस। एब्सोल्यूट एडवांटेज थ्योरी कहती है कि तुम्हें सिर्फ ये देखना है कि तुम एब्सोल्युटली किसमें बेस्ट हो, तो जिस चीज में तुम बेस्ट हो तुम सिर्फ इसको बनाओ, बाकी चीजें तुम इंपोर्ट करके अपना काम चला लो, तुम्हें उनमें पढ़ने की जरूरत भी नहीं है। जैसे स्टूडेंट मैं आपको एक एग्जांपल दूंगा, कुवैत, अगर आप कंट्री का एग्जांपल आपने सुना होगा, कुवैत का एग्जांपल आई थिंक स्पेलिंग यही है, if I am not wrong, अगर कुछ होगा तो प्लीज चेक कर लेना, तो होना तो यही चाहिए मेरे ख्याल से। तो अगर मैं कुवैत के एग्जाम्पल की बात करूं स्टूडेंट, तो कुवैत क्या है, उसका जो जीडीपी है ना, कि जीडीपी का या उसकी इनकम का 95% जो सोर्स है ना, वो कहां से आ रहा है स्टूडेंट, ऑयल से। अब आप कहोगे सर ये तो बड़ी अच्छी बात है, क्योंकि अगर 95% सिर्फ ऑयल ऑयल से आ रहा है तो उससे प्रॉब्लम क्या है, पैसा आना ही चाहिए, अगर आ रहा है तो अच्छी बात है, तो अच्छी बात है। लेकिन यहाँ पे ना एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है, अगर कोई एक कंट्री सिर्फ किसी एक चीज पे इतना हाईली डिपेंडेंट हो जाएगी तो समझ के देखो, सोच के देखो कि उस कंट्री को चैलेंजेस कितने आएंगे कि अगर वर्ल्ड में या तो इसके रिजर्व्स खत्म हो जाएं किसी भी वजह से, ठीक है, जिस हिसाब से कंजम्पशन डे बाय डे है इतना ज्यादा पॉपुलेशन का, अगर इसकी वजह से हो जाए, ठीक है, मान लेते हैं कि कंजम्पशन नहीं भी खत्म होता, ठीक है, सॉरी मतलब रिजर्व्स खत्म नहीं भी होते, लेकिन आपको भी पता है कि दुनिया कहीं ना कहीं ऑल्टरनेटिव्स ढूंढती रहती है, आप कोई एक चीज पे हमेशा नहीं टिके रहते, ठीक है, कुछ ना कुछ ढूंढते रहते हैं। एंड आप समझ रहे होगे कि इस टाइम पे सबसे ज्यादा हम किसकी डिमांड कर रहे हैं, जो भी।
इलेक्ट्रिक व्हीकल्स है उनके डिमांड करें इलेक्ट्रिक चीजों की, ठीक है। अभी हम कोल को बर्न कर करके अपना काम चला रहे हैं, लेकिन there will be a time जब हम सोलर एनर्जी को पूरी तरीके से यूटिलाइज कर लेंगे, ठीक है, एफिशिएंटली यूटिलाइज कर लेंगे, ताकि हम इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस जितने भी हमारे हैं, गाड़ी वगैरह सब कुछ, उनको इलेक्ट्रिक मोड पे ले जा सके, ठीक है। तब ये कंट्री क्या करेगी, इसके पास तो ऑयल के अलावा कोई काम ही नहीं है। ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है अगर एब्सोल्यूट एडवांटेज थ्योरी की बात की जाए, क्योंकि तुमने जब तुम्हारे पास समय था तुमने सिर्फ ये सोचा कि भाई पैसा कमाओ पैसा कमाओ, जिस चीज में स्पेशलाइज्ड हो उसको पैसा कमाते रहो, बाकी चीजों को बिल्कुल भी प्रोड्यूस मत करो। बाकी चीजें जब दूसरा देश स्पेशलाइज्ड है तो उससे, क्योंकि वो बनाएगा, स्पेशलाइज्ड है, सस्ते में बनाएगा, उससे ले लेके काम चला लो। That is the major drawback with this theory, absolute advantage, कि भाई अगर तुम सिर्फ और सिर्फ खुद ही बनाते रहोगे सारे सामान, तब तुम्हें आएगी थोड़ी सी दिक्कत, ठीक है। बट ठीक है, दिक्कतें हमें बाद में बात करनी है, लिमिटेशंस क्या है, मैं जस्ट आपको एक ब्रीफ आइडिया दे रहा हूं पहले, फिर तो हम one by one line by line पढ़ेंगे ये सारी थ्योरीज क्या है। तो एब्सोल्यूट एडवांटेज थ्योरी कहना यही चाहती थी कि ट्रेड का रिस्ट्रिक्शंस को खत्म करो और तुम ये देखो तुम एब्सोल्युटली किस चीज को बनाने में सबसे अच्छे हो, जिस चीज को बनाने में तुम सबसे ज्यादा सक्षम हो उसी को बनाओ, दूसरे को छोड़ दो। क्योंकि अगर तुम ऐसा करोगे तो तुम्हें एक जो गेन्स होंगे, चाहे वो कंजम्पशन में हो चाहे वो प्रोडक्शन में हो, वो आपको ज्यादा ही होंगे। That was absolute advantage theory. चलो अब आगे बात करते हैं। देखो एडम स्मिथ सेवन लाइक जिनका नाम हमने लिया, provided the basic building block of this classical theory of international trade. He enunciated, enunciated this theory in terms of what is called as absolute advantage model. This model is also known as supply version of trade on account of consideration of supply production cost in the determination of terms of trade and gains. Like इन्होंने supply version क्यों कहा? क्योंकि जैसा कि स्टूडेंट्स मैंने अभी अभी आपको समझाया, इन्होंने ये बोला कि जैसा भी हो सके पॉसिबल कि तुम उस चीज की सप्लाई करो जिसमें तुम्हें एब्सोल्युटली फायदा है, जिसमें तुम सबसे बेस्ट हो, राइट, ठीक है। तो इन्होंने इस चीज को बोला। ओके, चलो आगे हम बात करते हैं of trade on account of consideration. Adam Smith assumed labor theory of value in his model, that is cost of each commodity is expressed in terms of labor only. तो इन्होंने ये बोला कि तुम, मतलब ये एक ना assumption है, देखो कोई भी मॉडल इकोनॉमिक्स में या बिजनेस स्टडीज में या इंटरनेशनल बिजनेस के अंदर जो आप ऐसे सब्जेक्ट पढ़ते हैं उसमें बहुत सारे मॉडल्स आते हैं स्टूडेंट, बहुत सी थ्योरीज आती हैं जिनमें काफी तरह के अजम्पशंस दी जाती है। बिना अजम्पशंस के ना स्टूडेंट्स थ्योरीज को, मॉडल्स को पूरी तरीके से एक्सप्लेन कर पाना ना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, राइट। तो इसलिए बहुत जरूरी होता है हमारे लिए क्या करना, इन मॉडल्स के बारे में पढ़ना और समझना जानना। चलो, Adam Smith attacked the mercantilist view on trade and favoured free trade. जैसा कि मैं आपसे कह रहा था, he advocated the policy of laissez faire. Now student, what do we mean by laissez faire? Hopefully आप लोगों में से काफी लोग जानते होंगे। लेजेस।
faire. तो ये फ्रेंच या फ्रेंच वर्ड है, I don't know, but laissez faire simply means, laissez means let them और फेयर मींस फ्री। तो let them free और सेट देम फ्री, मतलब एडम स्मिथ कहते थे मार्केट को फ्री छोड़ दो, सरकार को इंटरवीन करने की जरूरत नहीं, मार्केट को फ्री छोड़ो, मार्केट अपना काम अपने हिसाब से बढ़िया कर लेगी, तुम्हें कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। That is, as little government interference as possible for most efficient utilization of world resources so as to maximize world welfare. As no individual can produce all commodities that it consumes, no nation can ever produce all the commodities which people of the country require. Each country has to depend on other countries for the supply of commodities and services which it cannot produce. वो कह रहे हैं कि देखो होता क्या है, हर कंट्री को दूसरी कंट्री पर डिपेंड होना ही पड़ेगा उन कमोडिटीज के लिए जो वो कंट्रीज नहीं बना सकती हैं। Smith argued that with free trade, each nation should specialize in the production of those commodities in which it had an absolute advantage or could produce more efficiently than the other nations. मतलब वही बात कि जो तुम बहुत अच्छा कर सकते हो तुम उसी चीज को करो, किसी और चीज को करने में मत ऑक्यूपाइड और एंगेज हो जाओ। जैसे एग्जांपल लेता हूँ student, being a commerce like student, क्योंकि मैंने, मैं खुद भी अपने इलेवेंथ ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में कॉमर्स का स्टूडेंट रहा हूँ। अब क्योंकि कॉमर्स का रहा हूँ विद मैथ्स वो भी, तो मैंने इकोनॉमिक्स पढ़ी, मैंने बिजनेस स्टडीज पढ़ी, मैंने मैथमेटिक्स पढ़ी, अकाउंटेंसी पढ़ी, इंग्लिश पढ़ा जो सब्जेक्ट्स थे, and then later on I pursued economics honours, मैं इकोनॉमिक्स ऑनर्स में चला गया। फिर मैंने अपना मास्टर्स इन इकोनॉमिक्स कंप्लीट किया। अब स्टूडेंट्स एक बात समझो, इस पूरी जर्नी जो मेरी पढ़ाई की रही उसमें मेरे को जो स्पेशलाइजेशन मिली है वो इकोनॉमिक्स में मिली है, और इकोनॉमिक्स का एक सब पार्ट आता है इंटरनेशनल इकोनॉमिक्स, इंटरनेशनल बिजनेस, तो इन सब चीजों को मैंने पढ़ के काम किया। लेकिन देखो, और इकोनॉमिक्स के लिए मैं बिल्कुल भी ऐसा नहीं कहूंगा कि मैथ्स और स्टैट्स कम चाहिए, आपको मैथ्स और स्टैट्स भी बहुत अच्छे लेवल पे इकोनॉमिक्स में पढ़ना पड़ता है, ठीक है। अब लेकिन अब एक बात समझना, मैथ्स और स्टैट्स उतने ही एक्सटेंट तक पढ़ा जाएगा जितना इकोनॉमिक मॉडल्स को समझने के लिए, क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए नेसेसरी है। फॉर श्योर मैं मैथ्स उस लेवल पे नहीं स्टडी करूंगा जिस लेवल पे शायद कोई इंजीनियरिंग स्टूडेंट मैथ्स को पढ़ने वाला है या फिर कोई बीएससी और एमएससी मैथमेटिक्स स्टूडेंट मैथ्स को पढ़ने वाला है, मैं तो नहीं पढ़ूंगा। तो मुझे जो स्पेशलाइजेशन मिली है वो इन सब्जेक्ट्स में मिली है, उनको उसमें मिली है। अब मैं ये सोचूं क्योंकि मैंने भी मैथ्स का कुछ एक्सटेंट तक पोर्शन पढ़ा हुआ है तो अब मैं मैथ्स का टीचर भी बन जाऊं, मैथ्स पढ़ाने लग जाऊं। हो सकता है कि मैं पढ़ा लूं क्योंकि मैं एक अच्छा स्टूडेंट रहा, मैंने अच्छे से पढ़ लिया तो मुझे आती है चीजें, लेकिन आप समझ रहे हो ना student, there will be a problem. क्यों? कि वहां प्रॉब्लम ये आएगी, स्पेशलाइजेशन नहीं है, तो मैं पढ़ा लूंगा बट एट सम पार्ट अगर क्वेश्चन थोड़े ट्रिकी हो गए या थोड़ा सा मैंने जो पढ़ा उससे बाहर हो गए तो तो मैं अटक गया। तो that is the main problem. तो इसीलिए उन्होंने बोला कि भाई तुम इसी चीज पे ध्यान दो। Smith argued that with free trade, each nation should specialize in the production of those commodities. Okay. The advantage that the country has over the other is natural or acquired is of no particular importance. Thus, division of labor and specialization at the international level would result in increase in the world output, which would be shared by the trading partners. So a nation need not gain at the cost of other nations. All nations can or rather must gain simultaneously. तो वो कह रहे कि देखो, तो अगर तुम वही चीजों को स्पेशलाइजेशन के अकॉर्डिंग प्रोड्यूस करोगे तो उस केस में होगा क्या, तुम्हें दूसरों की कॉस्ट पे कोई गेन नहीं होगा। तुमने वो काम किया जिसमें तुम अच्छे, उसने वो काम किया जिसमें वो अच्छा है, तुमने ट्रेड करके अपना काम चला लिया। लेकिन फ्री ट्रेड है, मर्केंटिलिज्म की तरह नहीं है। अब आप में से बहुत से लोगों को लगेगा कि मर्केंटिलिज्म और ये अलग कैसे हो गए, क्योंकि मर्केंटिलिज्म सबसे पहले एक चीज को रोक रहा था, रिस्ट्रिक्शन कर रहा था, वो इंपोर्ट तो मना ही कर रहा था, वो कह रहा था कि जो तुम अच्छा बना सकते हो वो भी बनाओ और जो नहीं बना सकते वो भी थोड़ा बहुत बना लो, इंपोर्ट मत करो, बस कोशिश करो एक्सपोर्ट एक्सपोर्ट करते रहो। लेकिन ये कह रहे नहीं, अगर वो नेशन उस काम में अच्छा है तो वो उसको स्पेशलाइजेशन की फॉर्म में सस्ते में बनाएगा, तो तुम अगर उस चीज को खुद करने बैठोगे तो शायद तुम्हें महँगा पड़े। इसको मैं सुनना आपको पता है कैसे समझाता हूं। देखो मान लो अब आप क्योंकि ये वीडियोस देख रहे हो, ठीक है, हमारे यूट्यूब चैनल हमारे ऐप के थ्रू आप ये वीडियोस देख रहे हो, तो स्टूडेंट्स एक बात सोच के देखो, आपको ये पता चल गया कि इस प्लेटफॉर्म पे जितने भी टीचर्स हैं वो सारे अपने अपने सब्जेक्ट में बहुत अच्छे से एफिशिएंसी रखते हैं, उनकी परफेक्शन है, एफिशिएंसी है, तभी आप इस चैनल पे, आप ऐप पे आकर के इन वीडियोस को देख रहे हो, ठीक है। अब मान लेते हैं कि हम सारे टीचर्स मिल करके मेहनत तो बहुत कर रहे हैं, ठीक है, अच्छे से अच्छा कोशिश कर रहे हैं कि सेटअप लगा के रिकॉर्डिंग्स करें, जिन रिकॉर्डिंग्स को स्टूडेंट्स को दे करके हमें जो है एक हमें प्रॉफिटेबिलिटी तो आई आए, साथ में एक सेटिस्फेक्शन भी रह गई कि भाई हमने स्टूडेंट्स को बहुत अच्छे से पढ़ा दिया। लेकिन स्टूडेंट प्रॉब्लम ये है that we are specialised in teaching only, हम तो भाई सिर्फ टीचिंग में स्पेशलाइज्ड है, और स्टूडेंट जो है उसका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, स्टूडेंट का जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो रहता है कि भाई ज्यादा से ज्यादा हो सके तो स्टूडेंट क्या चाह रहा है कि यार आ, मेरे तक वीडियो पहुँचे। समझो स्टूडेंट, हम टीचिंग में स्पेशलाइज्ड है और वी वांट टू टारगेट और we want to cater the maximum number of students. अब क्योंकि ये एक ऑनलाइन सेटअप का काम है सारा, तो इसके लिए पैम्फलेट वाली मार्केटिंग तो काम नहीं आएगी, इसके लिए we need to look for some kind of digital marketing stuff. हमें यहाँ पे कुछ डिजिटल मार्केटिंग जैसा करना पड़ेगा तभी हमें फायदा होगा। अब स्टूडेंट यही तो एक चैलेंज हो गया। कैसे चैलेंज हो गया?
क्योंकि हमारी स्पेशलाइजेशन टीचिंग में डिजिटल मार्केटिंग के बारे में ज्यादा नहीं पता, गूगल में एडवर्ड्स कैसे लगाने हैं, एसईओ कैसे करना है वेबसाइट का, या फिर किसी तरीके से यूट्यूब चैनल को कैसे रैंक करवाना है, वेबसाइट को कैसे रैंक करवाना है, इंस्टा में किस तरीके से रील्स चलनी चाहिए, किस तरीके के पोस्ट डलने चाहिए, ठीक है, वो सब हमें आता नहीं है, प्रॉब्लम हो जाएगी ना। अब लेकिन वही हम थोड़ा बहुत यूट्यूब से देख देख के सीख के लोगों से पूछ पूछ के कर रहे हैं, तो उसमें कर तो लेंगे, लेकिन एक तो हमारा कोर बिजनेस सफर करेगा। क्यों? क्योंकि रिकॉर्डिंग के टाइम पे भी ये रहेगा कि यार रिकॉर्डिंग तो बढ़िया कर रहे हैं, लेकिन यार पता नहीं क्राउड नहीं आ रहा, मजा नहीं आ रहा, तो ये भी दिक्कत है। और दूसरा स्टूडेंट से आपको दिक्कत क्या आने वाली है डिजिटल मार्केटिंग के केस के अंदर, एक और दिक्कत आने वाली है आपको। दिक्कत क्या आने वाली है यार, एक तो तुम अपने काम को भी सफर करवा रहे हो, दूसरा काम भी अच्छे से नहीं कर पा रहे। इससे अच्छा आप में से कोई स्टूडेंट आया, उसने बोला सर देखो हमने आपकी वीडियोस देखी बहुत बढ़िया है, ठीक है, और सब बच्चों को ऐसी ही वीडियोस चाहिए, सबको बहुत ज्यादा समझ में आएगा, तो आप एक काम करो, आप वीडियोस रिकॉर्डिंग का काम करो, मैंने डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स किया हुआ है, मैं आपकी मदद कर देता हूं या मैं आपकी मदद कर देती हूं, आप बस इस, इस तरीके से हमें इतना जो आपका पैकेज है वो लगेगा। बेस्ट हो गया ना। यही मैं आपको समझाऊं, अगर मैं खुद करने बैठ रहा था तो टाइम भी लग रहा था, मनी भी लग रहा था, बट आउटपुट नहीं था, क्योंकि आपकी स्पेशलाइजेशन है तो टाइम भी कम लगेगा, मनी भी कम लगेगा, और आउटपुट सबसे जो इंपॉर्टेंट है वो आएगा। तो दैट वाज एब्सोल्यूट एडवांटेज, जो जिसमें तुम बहुत बढ़िया हो उसी को करो, बाकियों में आने की जरूरत नहीं है। अब उन्होंने कहा Smith was a liberal economist, according to him anything that could increase the consumption of consumer और sum of enjoyments as the Ricardo puts it ought to be viewed with favour. वो कह रहे कि उन्होंने बोला कि भाई देखो, वो कोई भी चीज जो कंज्यूमर्स के टोटल कंजम्पशन और यूटिलिटी और एंजॉयमेंट को बढ़ा सकती है वही होना चाहिए। A lecturer of university does not teach his child of lower class. ये बात बिल्कुल सच है। अगर आप में से कोई भी ऐसा स्टूडेंट है आ, जिसके पेरेंट्स जो हैं वो टीचर, प्रोफेसर या किसी बहुत बड़ी पोस्ट पे हैं, चार्टेड अकाउंटेंट है, वो कभी आपको बैठ के पढ़ाने लगेंगे। वो कहेंगे भाई ये इलेवन, इलेवन ट्वेल्थ की तेरी सी, तू अपने अकाउंट्स पढ़ रहा है, तू टीचर लगा ले, तू ट्यूशन जा, कभी कभार कोई दिक्कत आएगी तो मुझसे पूछ ले। क्यों? क्योंकि उनको पता है कि यार वो चार्टेड अकाउंटेंट हो गए हैं या वो प्रोफेसर है किसी एक सब्जेक्ट के, उन्हें थोड़ी बहुत नॉलेज है, लेकिन उनको पता है कि यहाँ पे वर्थ नहीं आने वाली, तो उससे अच्छा है कि भाई तू ट्यूशन ले, क्योंकि उसमें क्या होगा, एक स्पेशलाइजेशन का बेनिफिट मिलेगा। When a country can produce a commodity at an absolutely lower cost of production than the other, it is said to have an absolute cost advantage over other country. तो कह रहे हैं कि जब एक कंट्री क्या करती है, प्रोड्यूस करती है commodity lower cost of production पे, तो आपको एक फायदा है एब्सोल्यूट, क्योंकि मैंने बहुत कम कॉस्ट पे बनाया, तो जिस कॉस्ट पे तुम बनाओगे, ठीक है, उससे सस्ता तो मैं तुम्हें बेच ही दूंगा, क्यों बना रहे हो, मुझसे ही ले लो ना, right. So whenever absolute cost differences exist between two nations, trade is possible between them.
Each country specializes in the production of the commodity of its absolute advantage and exchanging part of its output with other country for the commodity of its absolute disadvantage, right? तो जिसमें तुम्हें डिसएडवांटेज है और जिसको में एडवांटेज है उनको ट्रेड करो और अपना काम चलाओ, ठीक है स्टूडेंट्स। होपफुली यहाँ तक कि आपको सारी बातें क्लियर हुई होंगी। देखो आ, ये टेबल के थ्रू आपको समझाया हुआ है कि कंट्री को फायदा कैसे हो रहा है। देखो यहाँ पे दिया हुआ है कि देखो क्या लिखा हुआ है कि आ, जो कमोडिटी कंट्री इंडिया वीट बना रही है फाइव, राइस में उसको मतलब ये बात करें स्पेशलाइजेशन से पहले की, तो वीट फाइव है, राइस कितना है वन। स्पेशलाइजेशन के बाद मतलब जब इंडिया ने सोचा कि भाई मैं तो सिर्फ और सिर्फ वीट पे ध्यान दूंगी, राइस का मेरे को कोई लेना देना नहीं है, ठीक है, तो सिर्फ वीट बनाई टेन, क्योंकि अब अब ऐसा कैसे हो गया कि यहां से राइस जो था वन, मान लो वन टन जो है वो सेक्रीफाइस हुआ, लेकिन फाइव टन का गेन हुआ, कैसे हुआ स्टूडेंट? अब आप समझो ध्यान से, सोच के देखो, कोई भी एक ऐसा काम जिसमें आप बहुत एफिशिएंट हो, आप में से कुछ स्टूडेंट्स होंगे जो पढ़ने में बहुत एफिशिएंट होंगे, आप में से कुछ होंगे जो बहुत अच्छे डांसर होंगे, आप में से कुछ होंगे जो अच्छे आर्टिस्ट होंगे, आप में से कुछ स्टूडेंट ऐसे होंगे जो बाइक चलाने में, गाड़ी चलाने में बहुत अच्छे होंगे। तो आप जितने भी स्टूडेंट्स ये वीडियोस देख रहे हैं, आप सब किसी ना किसी काम में अच्छे हो। अभी मैं पढ़ाई जो करते हैं उनको हटा करके दूसरे स्किल्स वालों की बात कर रहा हूं जो डांस में किसी में भी अच्छे हैं, क्योंकि पढ़ाई है ना, आप कर रहे हो। अब आप इस बात को रिलेट कर पाओगे कितना मुश्किल होगा, आपको लग रहा होगा कि यार ये बंदा एक घंटे तक ये लेक्चर लेता रहेगा, तब जाके मुझे चैप्टर समझ में आएगा, कब ये एक घंटा खत्म होगा। उस एक घंटे में भी आप आगे फॉरवर्ड बैकवर्ड कर करके इतना टाइम लगा करके तब समझ में आएगा आपको ये बात। लेकिन वहीं अगर आप एक पर्सन हो जो कि एफिशिएंट है से बाइक में, कार चलाने में, या फिर गिटार में, या फिर डांस में, आपने कोई नया स्टेप देखा कि यार ये तो नया स्टेप किया, let's say suppose Tiger Shroff ने, और आजकल वो वाला गाना का स्टेप बहुत चल रहा है ना, आ, तेरी अखियां कमाल, शाहिद कपूर वाला गाना तेरी अखियां कमाल और समथिंग, मैं मेरे को याद लिरिक्स याद नहीं आ रहा अभी, ठीक है, वो जानिए जो भी करके जो उन दोनों की नई मूवी का गाना आया है वो बहुत गाना चल रहा है ये, इस पे बहुत सारे रील्स में देख रहा हूँ यूट्यूब पे लोग बना बना के डाल रहे हैं। क्योंकि आप स्पेशलाइज्ड हो, मतलब मुझे लगता है that hardly you will take five minutes और वो स्टेप समझ जाओगे। ये टेबल उतना ही आसान है, लेकिन इस टेबल को समझने में लग रहा है एक घंटा। तो वहां आपने पांच मिनट दिए, आप एक स्टेप समझ गए, यहाँ पूरा एक घंटा लग गया तब भी समझ नहीं आ रहा। तो दैट इज द आइडिया. जब तुमने अपने स्पेशलाइज्ड काम को करना शुरू किया तो ऑटोमेटिकली तुम्हारी एफिशिएंसी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी, जिसकी वजह से तुम्हारा सेक्रीफाइस जो होगा उससे ज्यादा तुम गेन कर जाओगे, राइट। ठीक। तो श्रीलंका जो है वो वीट कम बना पाता है, राइस ज्यादा। इसने अपना वीट सेक्रीफाइस कर दिया, राइस पे आ गया। इसने अपना राइस सेक्रीफाइस कर दिया, वीट पे आ गया। तो अगर गेन्स की बात करें तो यहाँ प्लस फाइव का गेन हुआ, माइनस राइस छोड़ दो उसको, तो टोटल प्रोडक्शन यहाँ पे सिक्स का था, राइस का फोर का था, लेकिन अब टोटल प्रोडक्शन कितने का हो गया, टेन का, सिर्फ इंडिया इंडिया का। और राइस का कितने का, सिक्स। तो मतलब गेन्स ही गेन्स के, क्योंकि टोटल गेन्स कितना हुआ, फोर यूनिट्स ऑफ वीट का गेन हो गया, ठीक है, और दूसरा क्या गेन हुआ, टू यूनिट्स ऑफ राइस का गेन हो गया। तो ये आपको फायदा हो जाएगा, राइट स्टूडेंट। तो यही वो कहना चाहते हैं कि अगर तुम एक ऐसा काम करो जिसमें तुम स्पेशलाइज्ड हो तो तुम सिर्फ उसी को करो, दूसरे को छोड़ दो। जब तुम दूसरे को छोड़ दोगे तो तुम्हें इस गेन्स का फायदा मिलेगा, राइट। चलो अब अगर हम बात करें स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है, जैसे कि यहाँ दिया हुआ एक मिनट पढ़ लेते हैं क्या लिखा है। In this case India is absolute advantage in production of wheat, five units against one unit of Sri Lanka, and Sri Lanka is an absolute advantage in production of rice, three units of against one unit of India. Table जो था हमने उसके बारे में पढ़ा कि वो देखो वो क्या समझा रहा है कि उसने इसको सेक्रीफाइस किया तो उसको इसमें ज्यादा गेन हो गया वीट में, उसने वीट को सेक्रीफाइस किया तो उसको राइस में गेन हो गया ज्यादा, राइट। चलो स्टूडेंट आगे बात करते हैं। ये एक सेम टेबल हमें दे रखा है कंजम्पशन को लेकर के। चलो अब जरा बात करते हैं क्रिटिसिज्म क्या है। जैसे कि मैंने कहा कोई भी चीज फ्लॉलेस हो पॉसिबल ही नहीं है, कुछ ना कुछ तो कमियां होंगी। तो क्रिटिसिज्म क्या है? Smith gave a simple theory of trade and to some extent it was even correct. मतलब बहुत सिंपल है कि जो तुम्हें अच्छा लगता है, जो तुम बेस्ट हो तुम वो करो। However, it does not take us very far. It gave a simple and powerful illustration of the benefits of trade, but alas, it was purely illustrative. Illustrative क्यों है? क्योंकि बहुत एग्जाम मतलब ना बहुत एक एग्जाम्पल जैसा ही लग रहा है ये, इतना आसान नहीं है क्योंकि एक दिन एक देश सिर्फ वीट नहीं बनाता, सिर्फ राइस नहीं बनाता, न्यूमरस गुड्स हो सकते हैं। मैं सिर्फ स्पेशलाइजेशन की बात करता रह जाऊंगा तो वही वाली बात आ गई ना, डिपेंडेंसी वाली बात कि एक ही चीज कर रहा हूं, अगर कभी भी इकोनॉमी कोलैप्स होती है तो मैं तो कहीं का नहीं बचूंगा, राइट। ओके, आगे देखो क्या कह रहा है, Smith theory goes against the concept of division of labour and specialisation at the international level, as many underdeveloped or less developed countries do not possess an absolute advantage in the production of any commodity. वो कह रहे हैं कि जो तुमने डिवीजन ऑफ लेबर की बात करी, तुमने स्पेशलाइजेशन की बात करी, ये ठीक है डेवलप्ड कंट्रीज के लिए तो बढ़िया है, जैसे यूएसए हो गया, कनाडा हो गया, या यूरोप के काफी सारी कंट्रीज हो गई, ऑस्ट्रेलिया हो गया, ठीक है। तो डेवलप्ड जो देश है वर्ल्ड के वो तो बढ़िया है क्योंकि उन्होंने over the period of time specialisation किसी ना किसी चीज में ऑक्यूपाई कर लिया, गेन कर चुके हैं। लेकिन जो देश डेवलपिंग है या अंडर डेवलप्ड है, डेवलपिंग लाइक इंडिया, ठीक है, या अंडर डेवलप्ड की बात करूं कि जो काफी अफ्रीकन कंट्रीज अभी भी अंडर डेवलप्ड ही डेवलप्ड कैटेगरी में, उनके पास तो कोई स्पेशलाइजेशन ही नहीं है, तो इसका मतलब वो तो कभी ट्रेड कर ही नहीं पाएंगे, किसी तरह की स्पेशलाइजेशन ही नहीं है, right. So it means that less developed countries can hardly dream of exporting to developed countries, क्योंकि तुम्हारे पास स्पेशलाइजेशन है नहीं तो तुम कुछ एक्सपोर्ट ही मत करो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि सिर्फ स्पेशलाइजेशन ही तुम एक्सपोर्ट करो, तुम जो भी चीज बना सकते हो दूसरे बल्क क्वांटिटी में अच्छे से बना सकते हो, तुम्हें वही करना चाहिए। If this is so, the developed countries can also not hope to export anything to less developed countries as the latter will not possess any international purchasing power. ये भी बात बिल्कुल ट्रू हो जाएगी क्योंकि भाई जब ये बंदा तुम्हें एक्सपोर्ट करेगा नहीं क्योंकि डेवलपिंग है या अंडर डेवलप्ड है तो ये तुम्हें एक्सपोर्ट कर ही नहीं सकता क्योंकि इसके पास स्पेशलाइजेशन नहीं है। तो जब ये तुम्हें एक्सपोर्ट करेगा नहीं तो इसके पास तो किसी भी तरह का प्रीशियस मेटल, किसी भी तरह की फॉरेन करेंसी आएगी नहीं। इसके पास जब फॉरेन करेंसी आएगी नहीं तो भाई तुम अपना सामान इसे कैसे भेजोगे? तुम भी तो जब अपना सामान भेजोगे तो पैसों के लिए भेजोगे, तो करेंसी के लिए भेजोगे, तो, तो वो खुद बेचारे के पास नहीं है तो तुम्हें कहाँ से देगा, right. So after all import capacity depends on the capacity to export, क्योंकि कहीं ना कहीं जो हमारी इंपोर्ट की कैपेसिटी है उसे स्टूडेंट वो डिपेंड करती है हमारी एक्सपोर्ट पे, क्योंकि जितना ज्यादा मैं एक्सपोर्ट करके फॉरेक्स अर्न करूंगा उसी फॉरेक्स अर्न फॉरेक्स के बेसिस पे ही तो मैं क्या कर सकता हूँ, फर्दर चीजों को इंपोर्ट कर सकता हूँ, राइट। तो इसी वजह से क्या हुआ, इसी वजह से according to Ellsworth Smith assume that international trade requires a producer of exports to have an absolute advantage. That is, an exporting country must be able to produce with the given amount of capital labor a larger output than any rival. But this basis of trade is not convincing all those less developed countries that have no absolute advantage in the production of any commodity will have to follow the policy of autarky at low levels of production consumption. Thus, the pursuit of absolute advantage will restrict international trade rather than promote it. तो अगर मैं सिर्फ स्पेशलाइजेशन जैसी चीजों के मुद्दे पे बात करता रहूंगा तो इस केस में होगा क्या, इस केस में होगा ये कि at the end international trade जो तुमने बोला कि तुम बहुत ज्यादा रिस्ट्रिक्शंस को हटा करके फ्री करके प्रमोट कर दोगे, तो वो कोई भी प्रमोशन नहीं होगा, वो रिस्ट्रिक्ट हो जाएगा, क्योंकि ना इनके पास मनी होगी आपके सामान को बाय करने के लिए, ना इनके पास स्पेशलाइजेशन है कि ये आपको एक्सपोर्ट करके वो मनी को अर्न भी कर सके। तो it is not the inherent merits of the theory that entitles it to place international economics, but rather the fact that it was a good starting point for the comparative cost of international trade given by Ricardo's theory to which we now turn, right? वो कह रहे हैं कि अगर देखा जाए तो इस, इस थ्योरी में कुछ बहुत ज्यादा मेरिट्स है नहीं, ठीक है, लेकिन इससे एक बात समझ में आ जाती है कि जो हम आगे थ्योरी पढ़ेंगे, राइट, उस थ्योरी के लिए हमें एक बेस मिल गया स्टूडेंट। एक बेस कैसे मिल गया? क्योंकि उस थ्योरी में हम बात करेंगे कि अगर एब्सोल्यूट एडवांटेज में काम ना किया जाए तो फिर किस में काम किया जाए, राइट। अगर मेरे को एब्सोल्यूट, अगर मैं बहुत ज्यादा स्पेशलाइज्ड हूं और उसमें काम नहीं करना, या मैं कम स्पेशलाइज्ड हूं तो मैं काम ही नहीं कर सकता, तो फिर क्या आएगा? तो मतलब जो देखो, और एक बात सुन याद रखना, कोई भी थ्योरी बन तो जाती है, लेकिन स्टूडेंट किसी भी थ्योरी के पीछे उसके क्रिटिसिज्म होते हैं। क्रिटिसिज्म का मतलब ये नहीं है कि वो थ्योरी पूरी तरीके से ट्रैश है, एक पीस ऑफ लाइक मैं बोलूं ट्रैश, ऐसा नहीं बोल सकते, ठीक है। वो एक थ्योरी थी जो उस समय के हिसाब से डेवलप की गई, डिजाइन की गई, ठीक है।
तो टू सम एक्सटेंट उस टाइम के लिए वो थ्योरी ठीक थी, बट लेटर ऑन जब और रिसर्चेज होती हैं और उसके अंदर पढ़ाइयाँ, पढ़ाई की जाती है तो और चीजें सामने आती हैं, जिन चीजों की वजह से हमारे लिए ये जानना और समझना आसान हो जाता है कि जो गलतियां इस थ्योरी में हुई हैं हम उसको नेग्लेक्ट करते हुए नई थ्योरीज बनाएं। तो क्रिटिसिज्म का मतलब है कमी निकालना, ठीक है। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं होता कि क्रिटिसाइज करने का किसी थ्योरी को कि पूरी तरीके से गलत कर देना, क्योंकि जिस चीज को तुम क्रिटिसाइज कर रहे हो वही तुम्हें बेस बना के दे रही है तुम्हारी जो तुम थ्योरी प्रपोज करने वाले हो उसके लिए, ठीक है। होपफुली स्टूडेंट्स आपको जो हमने अभी दो थ्योरीज के बारे में बात करी आज के लेक्चर के अंदर, ठीक है, एक मर्केंटिलिज्म थ्योरी और एक absolute cost advantage theory, hopefully आपको ये दोनों थ्योरी समझ में आई होंगी। इस लेक्चर को यहीं तक रखते हैं, अच्छे से इन दोनों को पढ़ के रखना। In the next class we will talk about more theory. सबसे पहले हम बात करेंगे कंपैरेटिव जो थ्योरी है हमारी उसके बारे में, एंड देन जो जितना पोर्शन हम कवर कर पाएंगे नेक्स्ट में हम उसको कवर करेंगे। तब तक के लिए बाय, टेक केयर स्टूडेंट्स, ध्यान से पढ़ते रहना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, बाय।